टीवी फुटेज सभी को सामने आया आशिका का सच सीरियल ghum hai kisikey pyaar mein के upcoming ट्रैक में। अब यहाँ पर सभी के हाथ बहुत बड़ा सबूत लगने वाला है आशिका के खिलाफ। सभी जान जाएगी कि रजत उससे क्या छिपाने की कोशिश कर रहा था। जी हाँ दोस्तों, इस CCTV Footage में जो है साफ नजर आएगा कि ईशा का एक्सीडेंट किसी और ने नहीं बल्कि आशिका ने किया था और ये CCTV Footage अब सभी के हाथ लगने वाली है और ये फुटेज देखकर तो सभी के होश उड़ जाएंगे। वहीं वो करने वाली है रजत से सवाल। जी हाँ, सभी जाएगी रजत के पास और ये CCTV Footage उसे दिखाते हुए नजर आएगी और कहेगी कि तुम इसे ही छिपाने की कोशिश कर रहे थे ना, लेकिन सच ज्यादा दिन नहीं छिपता है, सच सामने आ ही जाता है और अब आशिका को जेल जाने से कोई भी नहीं बचा सकता। और इसी फुटेज को लेकर पहुंचने वाली है सभी पुलिस स्टेशन और करवाएगी वो आशिका को अरेस्ट। वेल, यहाँ पर हम देखेंगे कि आशिका के अरेस्ट होने के साथ ही सभी और रजत के बीच भी दूरियां बढ़ जाएंगी, क्योंकि रजत जो है वो सभी को बता ही नहीं रहा है कि वो आशिका से क्यों मिल रहा है, क्या काम है, किस वजह से बार बार उसे उससे मिलना पड़ रहा है। लेकिन अब जो है यहाँ पर अब सभी को गलतफहमी होगी कि रजत जो है वो आशिका को बचाने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि वो आज भी उससे प्यार करता है, वो उसके बच्चों की माँ है। इसी तरह की बहुत सारी गलतफहमी अब यहाँ पर सभी को होने वाली है। अब upcoming ट्रैक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि फाइनली आशिका को जेल हो जाएगी। लेकिन ऐसे में रजत जो है वो सभी का भरोसा खो देगा। वेल, जहां ये सब कुछ देखने के लिए मिलेगा, लेकिन इसी के साथ हम देख रहे हैं कि अब जो है रजत आता है अपने घर पर, क्योंकि वो आशिका को उसके घर छोड़कर आ जाता है। अब वो घर आता है, उसके पापा उससे सवाल करते हैं कि वो कहाँ था, वो आशिका के साथ होटल के कमरे में क्या कर रहा था। लेकिन रजत अपने पापा को कहता है कि मैं हर सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं समझता। रजत के इस रवैये से घर में सभी हैरान हैं, किसी को यकीन ही नहीं हो रहा कि रजत ये बात कह रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ अर्श भी बहुत गुस्सा होता है आशिका पर, उस पर तरह तरह के इल्जाम वो लगाता है। तो वहीं अर्श अब सभी के पास जाता है मिलने के लिए और उसे आगाह करता है कि तुम्हारे पति का चक्कर चल रहा है मेरी गर्लफ्रेंड और उसकी एक्स वाइफ आशिका के साथ। लेकिन वहां पर सभी जो है रजत के लिए अपना विश्वास दिखाती है और अर्श को वहां से खरी खोटी सुनाकर भगा देती है। अब upcoming ट्रैक में हम देखेंगे कि सभी सच का पता लगाने की कोशिश करेगी, क्योंकि बार बार रजत उससे झूठ बोल रहा है। तो ऐसे में जो है सभी को सच का पता चलेगा, उसके हाथ CCTV Footage लग जाएगी और ये फुटेज लगने के बाद वो सीधा पहुंचेगी रजत के पास और कहेगी कि मुझे सच का पता चल गया है। अब भाई दोस्तों, क्या आप भी आशिका को जेल के अंदर देखना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि रजत को सभी को सब बताना चाहिए? तो आप हमें कमेंट कर जरूर बताएं और शो से जुड़ी सभी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।